पड़ी। सारी दुनिया की नजरें इस वक्त जो है bharat के chandrayaan three पर है। मैं समझता हूँ बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बल्कि यहाँ पे तो chandrayaan three यहाँ भी चढ़ने वाला है, अमेरिका के अंदर भी। आरजू कल यहाँ रिपब्लिकन डिबेट हो रही है और जिस तरीके से हम, हमारे वो विवेक रामास्वामी जो है वो भी chandrayaan three बन चुके हैं। इस वक्त वो आ, अपने हमारे जो फ्लोरिडा के गवर्नर के बिल्कुल आसपास है, नंबर उनके बहुत ऊपर आ रहे हैं। हैरानगी वाली बात है कि आज से महीना दो महीने पहले किसी को कोई पता नहीं थी कि ये विवेक रामास्वामी क्या चीज है, और he has risen so big matter of fact. और उनकी बातें सुनने वाली, उनके ट्वीट देखने वाले is getting very popular. मैं समझता हूँ मुबारक, ये मुबारकबाद के हक बनता है chandrayaan three के ऊपर भी, और खासकर यहाँ पे जिस तरीके से भारतीय इन्फ्लुएंस और जो सेकंड जनरेशन भारतीय अचीवमेंट उसकी अगर देखी जाए तो अमेजिंग, अमेजिंग, अनबिलीवेबल। और मैं समझता हूँ कि bharat will be, और जो इसमें सबसे जो टेक्निकल बात जो बताने वाली है कि दुनिया में पहली दफा इतने कम कीमत के ऊपर चांद कर और स्पेस के अंदर जो अचीवमेंट्स हैं bharat की, that is remarkable, that is remarkable. जिस जितने कम खर्चे के ऊपर ये सारा कुछ किया जा रहा है, इसके पीछे अगर देखा जाए तो सिवाय नेशनलिज्म के और कुछ भी नहीं है। जब आप प्राइड हो आपके अंदर कि हमने अपने मुल्क का झंडा वहां लहराना है, हमने अचीव ये करना है, तब चीजें होती हैं। और मैं समझता हूं कि मैं इसको क्रेडिट इसका जो है इस वक्त bharat को नेशनलिज्म का क्रेडिट जो है वो modi साहब को जाता है, जिन्होंने ये सारा कुछ जो इस वक्त इकानमी को सात सातवें से पांचवें नंबर पर ले आए, दसवें से पांचवें पर और पांचवें से तीसरे पर लाने की, और इस और डायस्पोरा को प्रमोट करना, अपनी इकानमी को, अपनी करेंसी को, यू पी आई सिस्टम को, पेमेंट सिस्टम को प्रमोट करना दुनिया में। और उसके बाद आज भी साउथ अफ्रीका गए हैं और वहां पे भी वो ब्रिक्स के बारे में और दूसरी चीजें जो है पाकिस्तान bharat की फॉरेन पॉलिसी है उसके बारे में। काश के हमारा भी, मैं जिस तरह हमेशा कहता हूं कि modi साहब का जो मॉडल है to give a nationalism boost to the country, that is that should be copied in developing countries, जहां पे जमहूरियत और इस तरह की चीजें और बिल्कुल इकोनॉमिक कोलैप्स के पास है, वहां पे उनको चाहिए कि नेशनलिज्म को प्रमोट करें। जिस तरह मैं आजकल, मुझे एक बहुत अच्छी चीज है कि आजकल मैंने वो bharat से सीखी, बल्कि आजकल वहां पे जो नारा वो कहते हैं कि सोच बदलो bharat बदलो, मैं वही अपने pakistani भाइयों से भी कहूंगा, सोच बदलो पाकिस्तान बदलो, उसके बगैर पॉसिबल नहीं है। ये जो ब्रिटिश आपके रूलर हैं, चाहे इलेक्टेबल हो, चाहे ये ब्रिटिश ट्रेंड सिविल सर्वेंट हो, इनके इनके इनका आइडिया आपको सर्व करना या पाकिस्तान की तरक्की नहीं है। आपको हर pakistani को सोच बदलने की जरूरत है, उसके बगैर गुजारा नहीं।
बिल्कुल ऐसा ही है सर, बल्कि एक चेंज जो अच्छा चेंज मैं कहूँगी देखा वो ये कि फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के टीवी चैनल्स को लाइव कवरेज देनी चाहिए chandrayaan three की, जब हो रहा हो कि जी अब लैंड करने वाला है तो उस तरह से लाइव कवरेज होनी चाहिए। मुबारकबाद उन्होंने bharat को दी है, जो कि एक बहुत अच्छा खुशगवार चेंज है।
मैं खुद मुबारकबाद दूंगा, मेरे लिए खुद प्राइड का मैटर है। और बल्कि मैं देखें, आप बॉलीवुड की फिल्में देख सकते हैं, आप सिद्धू मूसेवाले को फॉलो कर सकते हैं, तो chandrayaan three को फॉलो क्यों नहीं करते भैया? आप नफरतों के दरवाजे बंद करें आप ये।
बिल्कुल।
बल्कि आरजू मैं ये बिलखुसूस ये कहूंगा, हमेशा मैं कहता हूं कि bharat के मॉडल को फॉलो करो और bharat के साथ ट्रेड करो भाई, रिलेशनशिप ठीक करो, ट्रेड करो। ईरान को आपने शिया करके दरवाजा बंद कर दिया, यहाँ पे हिंदू करके बंद कर दिया दरवाजा आपने, और क्यों कर दिया? आपकी जरूरत है ये ईरान और bharat के साथ रिलेशनशिप करना, आपकी बका की ये, ये के लिए, आपकी सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी है। चाइना भाग भाग के जाते हैं, वो कौन से मुसलमान है? बल्कि वहां पे देखें आपके वीगर मुसलमानों के साथ क्या सलूक किया जाता है, लेकिन आप उनकी बात भी नहीं करना चाहते। आप उस चीज को आप नाक के नीचे फेंक देते हो, डाल देते हो चुप करके, क्योंकि वहां से किकबैक्स मिलती हैं, वहां से रिश्वत मिलती है, वहां से सारा फ्रॉड है, पीजे लेते हो सारा, इसलिए बात नहीं करते उसकी। ये bharat के साथ मैंने जिस तरह बताया आपको कि इस वक्त पाकिस्तान की सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी है कि नॉर्मलाइज रिलेशनशिप bharat के साथ हो, अपने जो डिफरेंसेस उनको खत्म करें, ट्रेड शुरू करें, वहां से अपने चीजें गंदम, चावल, अपने सारी अदबियात और सारा कुछ, और उस मॉडल को फॉलो करो करें। और नेशनलिज्म देखें जिस तरीके से उन्होंने नेशनलिज्म के जरिए अपनी चीजें तब्दील की हैं, आपको भी जरूरत है। आप चांद पे नहीं जा सकते, सर्वाइव करना तो सीखें वहां से।
बिल्कुल ऐसा ही है सर, बल्कि मैंने तो खैर ऑर्डर दिया हुआ है मिठाइयों का, मिठाई का वो जो होता है ना सर <laughs> वो बड़े मजेदार होती है जो देसी मिठाइयाँ होती हैं, उसका ऑर्डर किया है और कल शाम को मेरे घर पहुंच जाएंगी और उसके बाद जो है जैसे ही अनाउंस होगा तो उसके साथ ही जो है वो मैंने पूरे मोहल्ले में बांट देनी है।
आरज़ू, मैं बल्कि ये कहूंगा कि आप घर में पार्टी करें, लाइव करें, बल्कि हमें भी जो उसमें लें, जूम पार्टी करें, सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि it will be a landmark landmark चीज होगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और खासकर हम जैसे लोग जो कि जिनके साथ हमारी सोचें हैं, चीजें हैं, मिलती है हर चीज, वो इस तरह का मिरेकल करने के काबिल है।
हम्म।
हम सबको सेलिब्रेट करना चाहिए। और मैं कहता हूँ इसकी जितनी भी तारीफ करें कम है कि bharat का जो एक प्रोग्राम है वो सक्सेसफुल हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। और साउथ पोल, और मैं एक पढ़ रहा था आगे कि एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं, यहाँ पे देखा जा रहा है कि वहां पे पानी का कुछ वहां पे सिलसिला है आगे फ्यूचर में।
बिल्कुल ऐसा ही।
यहाँ अमेरिका से आपने देखा दो तीन कंपनियां इस वक्त कम्पीट कर रही हैं वहाँ ट्रेवल करने में। रिचर्ड ब्रॉन्सन की कंपनी है, टेस्ला जो है हमारे उनकी दो कंपनियां हैं कंपीट कर रही हैं स्पेस ट्रैवलिंग के लिए, कमर्शलाइज करने के लिए। फिर लाइफ ऑन the moon, इसके ऊपर भी किया जा रहा है। वहां पे इनका माइनिंग का प्रोग्राम है मून के ऊपर, either is feasible or not, लेकिन वहां पे इस तरह के एक्सपेरिमेंट होंगे फ्यूचर में। और अगर कल bharat का ये तजर्बा कामयाब होता है कल, और इसके बाद जाहिर है कि मेरे ख्याल में Bharat will be the fourth country in the world, बहुत बड़ी अचीवमेंट।
बिल्कुल।
और मैंने जिस तरह बताया है कि मैंने इसके नंबर पढ़े थे, अमेजिंग कि किस तरीके से भारतीय साइंटिस्ट जो है उन्होंने इतनी कम लागत में ये सारा कुछ, इतना कारनामा जो अंजाम दिया है, it's worth praising.
हम्म।
और मैं समझता हूँ हर pakistani बच्चे को ये देखना चाहिए। मैं तो बल्कि आरज़ू कई दफा पहले भी आपको मैंने कहा है कि bharat की खबरें बच्चों को, pakistani बच्चों को सुननी चाहिए, देखें वहां पे किस तरह कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को।
बिल्कुल।
अगले दिन वहां मैंने आपको बताया था कि उन्होंने वहां पे एक, एक इनिशिएटिव दिया है कि चार लाख डॉलर दिया जाएगा जो सर्च इंजन, जो बेहतरीन इंजन सर्च इंजन बना के गूगल के मुकाबले का वो bharat में लॉन्च करेगा, उनको चार लाख डॉलर प्राइज दिया जाएगा। तो इस तरह के इनिशिएटिव पाकिस्तान में भी होने चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं कि हमारे किसी अभी तक इंसान ने, pakistani ने पाकिस्तान के लिए कोई रोड मैप नहीं बताया, कोई डिजिटल पाकिस्तान का नारा नहीं लगा रहे, आ, कोई आ, इस तरह का इनिशिएटिव किसी कंपनी को नहीं दिया जा रहा कि बताएं एक्सपोर्ट किस तरह बढ़ानी है, क्या आप मैन्युफैक्चर करें यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। मैं यही अफसोस करता रहता हूँ हमेशा, कान पक चुके हैं कि पाकिस्तान से कोई अच्छी खबर नहीं आती, आ, लेकिन ये ज्यादती है। मैं मैं ये मैं आपको बड़े वसूख से कह सकता हूँ, आप बच्चे आपके bharat की खबरें सुनना शुरू कर दें, आपकी तरक्की पॉसिबल।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन सर इन्होंने तो बहुत से न्यूज़पेपर बैन कर रखे हैं इंटरनेट पे सर, चैनल्स बैन किए हुए, लेकिन आ, इसमें सर आप कितना क्रेडिट देंगे नरेंद्र modi ji, प्राइम मिनिस्टर modi जो हैं उनकी गवर्नमेंट को, कि जिसकी वजह से इस किस्म के प्रोजेक्ट्स और इस किस्म की सक्सेस उनको मिल रही है, जैसे chandrayaan three.
मैं समझता हूँ हंड्रेड परसेंट क्रेडिट उनको जाता है modi जी।
हम्म।
देखिए, दसवें नंबर से पांचवें नंबर पर इकॉनमी को लाना और तीसरे नंबर का वादा करना
हम्म।
और फिर लोगों में प्राइड इस चीज की लाना कि लोग अब दूसरे ममालिक से अपनी जॉबें छोड़कर bharat वापस जा रहे हैं, ये प्राइड है। वहां पे लॉ एंड ऑर्डर के हालात हैं, इकॉनमी है, वहां पे स्टेबिलिटी नजर आ रही है। सिक्स हंड्रेड बिलियन उनका फॉरेन एक्सचेंज है इस वक्त। तो फिर ये सारी चीजें किसको क्रेडिट जाता है? अल्टीमेटली modi जी को जाता है। मैं हमेशा ये कहता हूं कि modi जी ने जो नेशनलिज्म का, दुनिया के अंदर एक एक मुख्तलिफ नेशनलिस्ट मूवमेंट्स चली थी, सारी कोलैप्स कर चुकी हैं सिवाय bharat के modi जी की जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है। इससे पहले तो मखलूत गवर्नमेंट होती थी, कोलिशन गवर्नमेंट्स होती थी, कमजोर होती थी, फैसला साजी कर ही नहीं सकते थे, आपस में लड़ते रहते थे। तो मेरे ख्याल में ये सारा क्रेडिट जो है हंड्रेड परसेंट modi जी को जाता है। ये पाकिस्तान और दूसरे ममालिक को भी कॉपी करना चाहिए और आ, मैं समझता हूँ it's very successful model Bharat का। इसने आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि गवर्नमेंट पॉलिसी के अंदर ये चीजें पढ़ाई जाएंगी स्कूलों के अंदर। ये ये जो मॉडल इस वक्त चल रहा है, इसकी बुनियादें खैर नाइनटीन नाइंटी वन से शुरू हुआ था, लेकिन स्लो स्पीड थी। अब तो फिर modi जी ने इसको स्टेरॉइड दिए, ना सिर्फ bharat बल्कि भारतीय डायस्पोरा जहां जहां भी है वो they are very nationalist और वो तरक्की का बायस बन रहे हैं अपने मुल्क के लिए भी। रेमिटेंस बहुत भेज रहे हैं bharat में, इन्वेस्टमेंटें बहुत फॉरेन इन्वेस्टमेंटें आ रही हैं। आ, मैं बार बार कई दफा आपके प्रोग्राम में बताया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट तब आती है आरजू जब लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो, जब जो इन्वेस्टर हो उसको पता हो मेरी इन्वेस्टमेंट सेफ है, मैं अगर वहां जाऊंगा मेरी जिंदगी सेफ है, तब होती है। और ये चीज हमारे पाकिस्तान में मेरी दुआ है कि वो भी इस तरह के हालात पैदा कर सकें, लॉ एंड ऑर्डर और अदालतों अदालतों के जस्टिस के हालात बेहतर हों ताकि लोग इन्वेस्ट कर सकें। कहने की बातें हैं दोनों आपके पिछले शहबाज शरीफ साहब भी और अमीरुल मोमिनीन जो है हमारे पिछले जो अब जेल में है आजकल, इन दोनों का आइडिया यही था कि pakistani ओवरसीज pakistani आएंगे तो दूध की नहरें चलेंगी। सबसे पहले तो ये देखें हम ओवरसीज pakistani कौन है, हमें आपने धक्के मार मार के वहां से निकाला है, पहली बात तो ये है। हम वापस जाएंगे तो हमारे बच्चों का आप क्या करेंगे, अगवा होंगे वो फॉर रैंसम के लिए। हम वहां जाएंगे हमारी गाड़ियां छीनेंगे आप, एयरपोर्ट पे हमारे साथ सौदेबाजी करते हैं आप, एयरपोर्ट से आप हमें फॉलो करते हैं, लूटते हैं आप, अदालतों में थानों में हमारी गोलियां लगती हैं, तो क्यों जाएंगे pakistani? मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं, शहबाज शरीफ तो आपके अपने बच्चे सारे लंदन में बैठे हैं, सारी प्रॉपर्टी आपकी लंदन में है, आप उसको क्यों नहीं लेकर पाकिस्तान जाते?
बिल्कुल। हम्म
अमीरुल मोमिनीन से मेरी रिक्वेस्ट है, अपने बच्चे क्यों नहीं आप लंदन से पाकिस्तान लेकर?
हम्म
आपने बल्कि खुद एक दफा फरमाया था कि अभी महीना दो पहले कि पाकिस्तान सेफ नहीं है, मेरे बच्चे यहाँ आए। आपके बच्चों के लिए सेफ नहीं है तो आप मुझे कहते हैं कि मैं अपने बच्चों को लेकर जाऊंगा।
बिल्कुल। लेकिन सर बच्चों से सर बच्चों से मुझे याद आया कि वो बटग्राम में आज जो हादसा हुआ है सुबह, वो बच्चे कितने बारह घंटे बेचारे हवा में जो है जो कहना चाहिए लटके रहे, और उसके बाद हम कहते हैं कि हमारे यहाँ टूरिस्ट क्यों नहीं आते।
तो
ये तो हाल है।
पूरी दुनिया ने देखा, बीबीसी पे मैंने खुद सुबह उठे उठाऊं तो पहला चैनल बीबीसी मैंने ऑन किया तो सबसे पहले मुझे वो नजर आया।
उस चेयर लिफ्ट का देखा
आपकी बात बिल्कुल ठीक, टूरिस्ट किस तरह जाएंगे आपके, जब आपके धमाके पर धमाका हर शहर में हो रहा है तो टूरिस्ट किस हालात में जाएगा? वो अंधा होगा आंखों से तो बहरा होगा कानों से जो टूरिस्ट चला जाएगा। वरना आप टूरिस्ट की बात करते हैं, pakistani डरते हैं दो दफा पाकिस्तान जाने से, तो हमारे जैसे लोग
नहीं सर, चेयर लिफ्ट इन्होंने सर इन्होंने चेयर लिफ्ट कैसी लगाई थी कि वो टूट गई बीच में, और वो बच्चे बेचारे कितनी देर डरे सहमे रहे।
वहां पे कोई लॉ एंड ऑर्डर तो है नहीं, वहां पे कोई कोई लॉ एंड ऑर्डर के हालात, बल्कि मैं कह रहा हूँ कोई रेगुलेशंस कोई नहीं है, किसी कानून को फॉलो नहीं किया जाता, हर चीज में तो रिश्वत इन्वॉल्व है।
रस्सियों से बांध के बच्चों को वो इस तरह की चेयर, ये चेयर लिफ्ट थोड़ी थी, वो तो एक ड्रामा सा बनाया हुआ था नदी को क्रॉस करने के लिए, और उसमें फंस गए हैं। फिर हेलीकॉप्टर और फिर सारा चीज, सब सारा दिन पूरी दुनिया ने तमाशा देखा। और ये एक तमाशा नहीं है, वो जो मीरपुर के अंदर अब, अब इन्होंने सिंध के अंदर जो वो बच्ची रेप करके फेंक फेंकी मार के, वहां छह सात और बच्चियां और निकल आई।
हम्म।
अभी रिजवाना कम थी जो ये हालात शुरू हो चुके हैं। और कई खबरें सारा दिन पढ़ते हैं जिनको देखा जाए तो कान पक जाते हैं, लेकिन क्या करें आरजू, फिर ये हमने छिहत्तर साल लगा के आप इस जगह पे पहुंचे हैं।
लेकिन सर हमने किस तरह के जो है वो अपने लोग बनाए हैं या किस तरह का माइंडसेट सेट किया है कि आपने, आपको मालूम है बटग्राम ये वो जगह है जहां पर एक कुछ साल पहले किसी शादी में दो तीन लड़कियां तालियां बजा रही थी और उनको गोली मार दी गई थी, वो लड़कियां फिर गायब हो गई थी।
आपकी
इस माइंडसेट के लोग रहते हैं हमारे यहाँ।
बिल्कुल नहीं तो अगले दिन जो चर्चों को छह चर्च जला के रख दिए, उनका माइंडसेट भी तो देखें।
हाँ।
उन्होंने नाइनटीन फोर्टी सेवन की यादें ताजा कर दी हैं कि लोगों ने फसलों के अंदर छुप के अपने बच्चे और इज्जत बचाई है आपने।
हम्म।
फिर देखें ना एक और चीज, अब बार बार मजहब के टीके लगाएंगे इस कंट्री को तो फिर यही होगा सब। आप देखें ज़ियाउल हक साहब ने जिहाद शुरू किया पैसों के लिए, डॉलर के लिए, आपने बहुत डॉलर बनाए। अब रिसेंटली आप अमर बिल मारूफ है हर चीज का, आप नए पाकिस्तान को चेंज करके रियासत मदीना कर लिया आपने। आपने कहा कि हज उम्रे पे ना जाओ, मेरे पी टी आई के लिए काम करो, तो फिर यही होगा ना ये, क्योंकि आप बार बार इस मुल्क को मजहब के टीके, तालिबान तालिबानाइजेशन के टीके लगा रहे हैं, तो फिर वहां यही होगा जो हो रहा है, यही हो रहा है।
हम्म।
और माइनॉरिटी है नहीं है वहां पे, आपको इतना नहीं पता कि दूसरे लोगों, दूसरे मजाहिब के लोगों से मिलकर रहना किस तरह है, ये आपको पता नहीं।
हम्म।
और बार बार आपको मौलवी जो है, मेरा कारोबार है, मुझे कल किसी ने पूछा और मैंने पूछा यार कि तुम्हारे हर चीज ए एस आई भर्ती के होने के लिए भी मुकाबले का इम्तिहान है, इमाम मस्जिद बनाने के लिए मुकाबले का इम्तिहान क्यों नहीं लेते यार? कोई स्टैंडर्ड है उसके लिए कि मस्जिद में एक लाउड स्पीकर लेके बंदा बैठा है, सारा दिन नफरत फैला रहा है, उसके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, उससे सारे लोग डर रहे हैं, पूरी आबादी डर रही है उससे।
हम्म।
ब्लास्फेमी का जो आप कानून है उस लोग उस, उससे उसके जरिए बदले ले रहे हैं। हालांकि सऊदी अरेबिया के अंदर भी मस्जिदें रेगुलेटेड है,
हम्म।
वहां पे फैक्स होके आता है खुतबा जो है उसके उससे एक लफ्ज उसमें ऐड नहीं किया जा सकता। लेकिन पाकिस्तान देख लें आप कि एक मौलवी साहब है, बच्चा है, वो चढ़ जाता है लाउड स्पीकर लेके, वो जिसके मर्जी खिलाफ फतवा दे दे और वो शाम को सारा सारी आबादी इकट्ठी होकर आग लगा देती है। लेकिन ये फिर ये एज ए सोसाइटी इशू है, ये मुल्क का इशू नहीं है। कानून आपके किताबें भरी पड़ी हैं कानूनों के साथ, लेकिन उस कानून, अमीर आदमी का अपना कानून है, गरीब आदमी का अपना है। अफसरान जो है वो मैंने आपको बताया, जो ब्रिटिश रूलिंग एलीट है आपकी, उनके लिए वो तो कानून से बहुत मुबर्रा है, they are the owner of.